जब हम अपने ट्वेंटीज़ में होते हैं तो हमें ये नहीं समझ आता कि अपने ट्वेंटीज़ में हम दोस्तों के साथ एंजॉय करें या फिर मम्मी और पापा और फैमिली के कहने पर investment करें। लेकिन क्या ट्वेंटीज़ में एंजॉयमेंट और investment दोनों हो सकते हैं? जानेंगे इस वीडियो में। एक कॉमन क्वेश्चन जो हम सभी के दिमाग में आता है कि investment के लिए सही एज क्या है, तो इसका जवाब है अभी। investment अपनी लाइफ के बिल्कुल अर्ली एज में शुरू करने का एक की एडवांटेज है और वो है समय। जितना ज़्यादा वक्त हमारे पास होगा उतना ज़्यादा वक्त हमारे पास होगा अपने पैसों को ग्रो करने के लिए, जिससे कि हम अपने फाइनेंशियल गोल्स तक बहुत ही जल्दी पहुंच पाएंगे। लेकिन आज मार्केट में इतने सारे investment ऑप्शंस हैं कि अपने लिए एक बेहतर investment को चूज करना सबसे मुश्किल काम हो गया है। तो चलिए एक एक करके जानते हैं कि अगर हम अभी अपने ट्वेंटीज़ में हैं तो हमें क्या क्या स्ट्रैटेजीज अपनानी होंगी अपनी फाइनेंशियल जर्नी के लिए एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन बिल्ड करने के लिए। तो पहली चीज़ जो हमें अपने ट्वेंटीज़ में करनी है वो ये है कि हमें तुरंत investment शुरू करनी है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि जितना investment में डिले होगा उतना ही ज़्यादा पावर ऑफ कंपाउंडिंग का इफेक्ट कम हो जाएगा। पावर ऑफ कंपाउंडिंग को अच्छे से समझने के लिए आप हमारा ये वाला वीडियो ज़रूर देखिए। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो हम इमीडिएटली म्यूचुअल फंड में एस I P शुरू कर सकते हैं। ये एस I P किसी भी मिनिमम अमाउंट से हो सकती है, चाहे वो सौ रुपये हो या फिर पाँच सौ रुपये हो, जिससे कि हमें अपने पैसे बढ़ते हुए दिखेंगे और हम उससे अपना फ्यूचर भी सिक्योर कर पाएंगे। अब इसके बाद आता है personal finance. Personal finance एक ऐसा कॉन्सेप्ट है कि वो हम सभी को अच्छे से समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जो कि हम स्कूल या फिर कॉलेजेस में हमें नहीं पढ़ाया जाता है। ये हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से अपने टाइम और एफर्ट्स को लगाकर जो इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल स्किल्स हैं उनको सीखें। हमें अपने ट्वेंटीज़ में कुछ स्पेसिफिक एरियाज जिन पर फोकस करना चाहिए। पहला है बजटिंग, उसके बाद आता है सेविंग्स, तीसरा है investment प्रोडक्ट्स, नेक्स्ट है स्टैंडर्ड फाइनेंशियल टर्म्स और last but not the least है टैक्सेस। तो इन सभी बेसिक फाइनेंशियल प्रिंसिपल्स को समझकर हम अपने फाइनेंसेस को अच्छे से मैनेज कर पाएंगे। नेक्स्ट आता है अपने लिए फाइनेंशियल गोल सेट करना। जब हम अपने ट्वेंटीज़ में होते हैं तो हमारे काफ़ी बड़े बड़े फाइनेंशियल गोल्स होते हैं, जैसे कि मुझे थर्टी से पहले करोड़पति बनना है, या फिर इस एज तक मुझे गाड़ी लेनी है, इस एज तक घर लेना है, वगैरह वगैरह। लेकिन क्या फाइनेंशियल गोल्स बनाना ही हमारा काम होना चाहिए? उसके लिए हम क्या क्या एफर्ट्स करते हैं वो भी तो इम्पोर्टेंट है। जैसे कि अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरा एक फाइनेंशियल गोल था कि मुझे पच्चीस की एज से पहले अपनी कार लेनी है। तो इसके लिए मैंने investing, सेविंग, बजटिंग एक्सेट्रा सब कुछ प्रॉपरली अच्छे तरीके से प्लान किया और क्योंकि मैंने अपने फाइनेंशियल गोल्स की डायरेक्शन में ही अपने सारे एफर्ट्स डाले थे, तो मेरा वो गोल पच्चीस की एज से पहले मैंने पूरा कर लिया। इसी तरीके से हम अपने लिए एक फाइनेंशियल गोल बनाकर रखें और उसी तरफ अपने एफर्ट्स डालते रहें तो हम उसे डेफिनेटली अचीव कर पाएंगे। अगर हम यहाँ पर कुछ बेसिक फाइनेंशियल गोल की बात करें तो जैसे कि अपने लिए इमरजेंसी फंड बनाना जो कि एटलीस्ट एक से डेढ़ साल तक हमारा एक्सपेंस कवर कर सके। उसके बाद आता है कि थर्टी इयर्स तक हमारे पास इतना वेल्थ हो जाना चाहिए। रिटायरमेंट को सिक्योर करने के लिए हमें सिक्सटी की एज तक टेन टू फिफ्टीन करोड़ का कॉर्पस बना लेना चाहिए। ये नंबर आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से सबके अलग अलग फाइनेंशियल गोल्स हो सकते हैं, जैसे कि घर लेना, वेकेशन के लिए किसी डेस्टिनेशन पर जाना या फिर कुछ भी और। अपने फाइनेंशियल गोल्स को सेट करने के बाद हमें तीन एस्पेक्ट्स को बहुत ध्यान से एनालाइज करना होता है। पहला कि हमारे investment की ड्यूरेशन कितनी होगी, दूसरा है कि हम कितना पैसा इन्वेस्ट करेंगे और तीसरा है कौन से प्रोडक्ट में हम investment करेंगे, equity, mutual funds, stocks, bonds, F D या और कोई एसेट क्लास। तो उसके हिसाब से ही हम अपने फंड्स को एलोकेट करेंगे। अब अगला स्टेप है इक्विटी mutual funds में investment. ये भी अगेन फाइनेंशियल गोल्स पर डिपेंड करता है। अगर हम यहाँ पर शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल गोल की बात करें, जैसे कि इमरजेंसी फंड क्रिएट करना है या फिर वेकेशन प्लानिंग करनी है, तो उसके लिए डेट mutual funds या फिर फिक्स्ड डिपॉजिट सफिशिएंट होते हैं और वो एक सेफ साइड investment भी होती है। लेकिन यहाँ पर अगर हम लॉन्ग टर्म investment की बात करें, जैसे कि घर खरीदना, बच्चों की एजुकेशन फीस, रिटायरमेंट प्लानिंग, जिसके लिए हमें करोड़ का कॉर्पस बनाना होगा, तो इसके लिए हमें इक्विटीज में investment करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर लोगों को थोड़ी कंफ्यूजन होती है कि हमें कितना पैसा इक्विटी mutual funds में डालना चाहिए, क्योंकि यहाँ तो रिस्क भी बहुत ज़्यादा होता है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए एक एसेट एलोकेशन फॉर्मूला है। Allocation in equities is equal to hundred minus investors age. Let's say मेरी एज ट्वेंटी फाइव इयर्स है और मुझे जानना है कि मुझे कितना परसेंट इक्विटी mutual funds में डालना चाहिए, तो हम कैलकुलेट करेंगे hundred minus twenty five is equal to seventy five, यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट। मतलब मुझे seventy five percent asset allocation equities में डालना चाहिए। लेकिन हम सब कहीं ना कहीं ये भी जानते हैं कि इक्विटी mutual funds के रिटर्न्स भी बहुत वॉलेटाइल होते हैं। पर अगर हम निफ्टी फिफ्टी या फिर बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो अगर किसी ने इसमें सेवन ईयर्स से ज़्यादा की investment की है तो इसमें कभी भी नेगेटिव रिटर्न नहीं मिले हैं। तो हमेशा ही इक्विटी mutual funds में investment एकदम कैलकुलेटेड रिस्क के साथ ही करना चाहिए। अगर हम mutual funds में investment की बात करें तो हम स्पेनी या फिर ग्रो जैसे प्लेटफॉर्म से investment स्टार्ट कर सकते हैं। इनके थ्रू mutual funds में investment बहुत आसान और सिंपल है। और अगर हम चाहते हैं कि हमें बार बार investment की डेट ना चेक करनी पड़े और वो ऑटोमेटिकली ही हो जाए, इसके लिए एस I P best है और इसमें हम ऑटो पे ऑप्शन को भी चूज कर सकते हैं, जिससे कि उस पर्टिकुलर डेट पर एस I P का अमाउंट ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाएगा। अगर हम इसमें एवरेज मार्केट रिटर्न्स की बात करें तो वो ट्वेल्व परसेंट होता है। तो इसको चलिए थोड़ा investment अमाउंट और ड्यूरेशन के हिसाब से देखते हैं कि कितना कॉर्पस बन सकता है। Let's say हम वन थाउजेंड रुपीज की मंथली एस I P करते हैं तो टेन इयर्स के बाद हमारा पैसा ग्रो होकर two point three two lakh और बीस साल के बाद nine point nine nine lakh.
थर्टी इयर्स के बाद thirty five point two nine lakh हो जाएगा। यही अगर हम पाँच हज़ार रुपये की मंथली एस I P करते हैं तो हमारा पैसा दस साल के बाद ग्रो होकर eleven point six one lakh, twenty years के बाद forty nine point nine five lakh, thirty years के बाद one point seven six crore बन जाएगा। Let's say कि हम टेन थाउजेंड रुपीज़ की एस I P करते हैं तो दस साल के बाद हमारा पैसा twenty three point two zero lakh, बीस साल के बाद ninety nine point nine lakh और थर्टी इयर्स के बाद three point five three crore बन जाएगा। तो यहाँ हमें ये समझ आ रहा है कि S I P long term में पावर ऑफ कंपाउंडिंग के इफेक्ट की वजह से काफी अच्छे रिटर्न्स देती है। तो अगर हमें लॉन्ग टर्म में अपने लिए एक ह्यूज कॉर्पस बनाना है तो वो डिसिप्लिन्ड एस I P investment से ही हो सकता है। तो इस वीडियो में हमने जान लिया है कि अगर हम अभी भी अपने ट्वेंटीज में हैं तो हमारा investment पाथ कैसा होना चाहिए। I hope कि ये सब पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। आपकी एज अभी क्या है और आप अपनी फाइनेंशियल जर्नी को कैसे शुरू करना चाहते हैं, ये हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए।
ऐसे फाइनेंशियल सक्सेस में सेविंग्स का बहुत बड़ा हाथ होता है। investment हम में से बहुत लोगों के लिए एक टफ टास्क होता है। हमारे पास या तो टाइम, नॉलेज और पैसे नहीं होते, या फिर हमें ये कॉन्सेप्ट्स बहुत ही मुश्किल और बोरिंग लगते हैं। इस हर्डल को हटाने के लिए और आपके लिए आपकी investment जर्नी को आसान बनाने के लिए स्पेनी लेकर आया है एक इजी तरीका। स्पेनी एक investment प्रोडक्ट है जो आपकी चेंज यानी छुट्टे पैसे को डिजिटल गोल्ड या mutual funds में ऑटोमेटिकली इन्वेस्ट करता है। आप जो ट्रांजैक्शंस करते हैं, स्पेनी उसको नियरेस्ट टेन रुपीस तक राउंड ऑफ करके जो चेंज है उसे mutual funds और डिजिटल गोल्ड में इन्वेस्ट करता है। और इतना ही नहीं, आपके रिस्क और रिटर्न्स के हिसाब से स्पेनी आपको अलग अलग ऑप्शंस भी प्रोवाइड करता है। आपकी investment जर्नी अब बनेगी और भी आसान। आइए बनिए हिस्सा स्पेनी का और बिना डरे शुरू करिए investing का एक सुहाना सफर। डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट के लिंक पे क्लिक करके स्पेनी अभी डाउनलोड करें।